चर्चा की फिर से शुरुआत कर रहे हैं। अरविंद सिंह नेता BJP, Sarvesh Pathak political analyst हमारे साथ में इस वक्त। सर्वेश जी, आपकी बात अधूरी रह गई थी उस वक्त में। सवाल ये है कि इस बार का जो चुनाव है वो बड़ा अनप्रिडिक्टेबल है। लोगों के मुद्दे हैं, लोग कह रहे हैं विकास चाहिए, लोग कह रहे हैं एक तरफ विकास चाहिए, दूसरी तरफ वो आर्टिकल 370 की बात कुछ लोग करने लगते हैं। तो यहां पर ये कह पाना इस बार बड़ा मुश्किल हो गया कि जनता का रुझान किस तरफ है।
देखिए, कश्मीर में जो है वो अलगाववादी तत्व तो अभी भी विराजमान है, तो उसी का ये नतीजा है कि वो अभी धारा 370 के वहाँ पे पुनः लागू करने की बात कर रहे हो या पाकिस्तान से बात कर, चीत शुरुआत करने की बात कर रहे हो।
हम्म।
लेकिन जो युवा, आप देखेंगे कि वोटिंग प्रतिशत सडनली इतना कैसे बढ़ा, उसका पहला एग्जाम्पल हमें देखने को मिला लोकसभा इलेक्शन में, दूसरा फर्स्ट फेज के इलेक्शन में देखें 61% से ऊपर की वोटिंग प्रतिशत जो है दर्ज की गई। तो इसका कहीं ना कहीं ये संदेश दे रहा है कि वहाँ के जो आम जनमानस है वो तंग आ चुके हैं ये आतंकवाद से, और ये इन जो बाकी की जो पार्टियां थी वहाँ पे, जिन्होंने बरसों आज़ादी के बाद से नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, PDP हो, कांग्रेस हो, जिन्होंने राज किया और पूरे कश्मीर, Jammu-Kashmir को आतंकवाद की आग में झोंका, तो वो उससे बाहर निकलना चाहते हैं।
हम्म।
क्योंकि अगर देखिए एक नॉर्मल हम एजुकेशन की बात कर ले तो वहाँ का जो आम जनमानस था वो वहाँ के स्कूल कॉलेजों पर डिपेंड था, लेकिन जब ये आतंकवाद से प्रभावित क्षेत्र होता था तो कभी कर्फ्यू लगती थी तो स्कूल बंद है, कॉलेजेस बंद है, और बाकी के बड़े-बड़े जो फैमिली थी या नेताओं थे उनके बच्चे देश के बाहर के राज्यों में पढ़ते थे या बाहर विदेशों में पढ़ते थे। तो उन लोगों को कहीं ना कहीं ये देखने को मिला है 2019 के बाद कि यहाँ पे विकास हो रहा है।
हम्म।
और आप देख लीजिए कि रेलवे लाइन का कश्मीर तक पहुंचना, वो चिनाब ब्रिज अपने आप में एक जो कहते हैं इंजीनियरिंग मार्वल है वहाँ पे।
नहीं, लेकिन लोगों का तो कंफ्यूजन नजर आता है ना, इसी एक तरफ वो विकास की बात करते हैं जैसा मैंने जिक्र किया, और दूसरी तरफ उनकी अपनी एक अलग विचारधारा है। तो ये जो एक कंफ्यूजन, एक जो कॉकटेल लोगों के दिमाग में हो गया है, इसका असर आप क्या देख रहे हैं?
नहीं देखिए, हर राज।
मैं आ रही हूँ रविंद्र रैना, एक बार जरा देखिए क्या कुछ, मैं सर आ रही हूँ, एक बार जरा देखिए उनका रिएक्शन।
को जनता का जबरदस्त समर्थन मिला है। Jammu-Kashmir में दूसरे चरण के मतदान में लंबी लंबी कतारों में सुबह से ही मतदाता निकले हैं। यहाँ नौशहरा विधानसभा क्षेत्र जो कि एलओसी के साथ सटा क्षेत्र है, नियंत्रण रेखा के ऊपर है, लंबी लंबी कतारों में सुबह से ही मतदाता घरों से बाहर निकले हैं। ये हमारे लोकतंत्र का बड़ा पर्व है और मुझे विश्वास है कि जिस प्रकार माननीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी साहब और माननीय गृह मंत्री अमित शाह साहब ने पिछले 10 वर्षों में Jammu-Kashmir में शानदार काम किया है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, अमन, शांति, खुशहाली और भाईचारा मजबूत हुआ है।
मुझे विश्वास है कि Jammu-Kashmir की जनता दिल खोलकर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करेगी, मोदी साहब के पक्ष में मतदान होगा और Jammu-Kashmir के साथ साथ नौशहरा में भी कमल का फूल खिलेगा।
कितना सीट आप उम्मीद कर रहे हैं? 90 आउट ऑफ 90।
भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ Jammu-Kashmir में अपनी सरकार बनाएगी।
तो आ, आपका हंग असेंबली होगा ऐसा भी बोल रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी की जबरदस्त जीत होगी, हमारी अपनी सरकार होगी।
तो जो एलओसी है इस इलाका में वोट कैसा हो रहा है और सब कुछ डेवलपमेंट?
पूरे नियंत्रण रेखा के ऊपर जबरदस्त मतदान हो रहा है, जबरदस्त वोटिंग हो रही है और मुझे विश्वास है कि BJP की शानदार जीत होगी।
तो कांग्रेस एनसी बोल रहे हैं 370 लेके आएंगे वो लोग जो सरकार के आएंगे।
चलिए, कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP ने हमेशा Jammu-Kashmir की जनता के साथ इस्तेसाल किया है। यहां उन्होंने Jammu-Kashmir की जनता का बंटाधार किया है, इसलिए मुझे विश्वास है कि जनता का पूर्ण समर्थन भारतीय जनता पार्टी को मिले।
अब चीफ मिनिस्टर कौन होगा?
पहले हमारी कोशिश है कि BJP जनता का विश्वास हासिल करे और जब BJP को जनता का समर्थन हासिल होगा, BJP की बड़ी जीत।
तो देखिए, PDP के हक नवाज से रविंद्र रैना का मुकाबला है। 2014 में उन्होंने यहां से जीत हासिल की थी, लेकिन इस बार उनको पूरा भरोसा है कि यहां पर कमल खिलेगा और इसी की बात वो करते हुए नजर आए। हर प्रत्याशी को यही उम्मीद होती है और हर प्रत्याशी यही दावा करता नजर आता है। लोगों से वोट अपील की है। उन्होंने कहा कि इन लोगों ने, यानी विपक्षी पार्टी के लोगों ने जनता का बंटाधार किया है और अब जनता समझदार हो चुकी है, लेकिन जनता अपनी समझदारी में क्या फैसला लेने वाली है, इस पर सबकी निगाहें इस वक्त टिकी हुई हैं। और, और देखिए, अरविंद सिंह हमारे साथ में इस वक्त हैं, नेता BJP, उनकी तरफ जाते हुए उम्मीद पूरी है BJP को कि इस बार सत्ता में काबिज होंगे, लेकिन मेरा जो सवाल सर्वेश जी से था कि जनता के जो अभी तक रिएक्शंस आए, जो ओवरऑल देखा गया, उसमें नजर आया कि कहीं ना कहीं जनता थोड़ा कंफ्यूज्ड है। आपको नहीं लगता ऐसा अरविंद जी?
ये अभी हमारे वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना जी जो बातें कह रहे थे, वो दावे नहीं, वो तथ्य है। वो Jammu-Kashmir के बहुत बड़े नेता हैं और नौशेरा जहां पर अभी उन्होंने अपना वोट कास्ट किया, जो आपने दिखाया है, 2014 में बम्पर वोटों से जीते थे और दोबारा वो जीतेंगे। जम्मू से लेकर कश्मीर तक भारतीय जनता पार्टी ने जो काम किया है, भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व में जो काम किया है, वो दिख रहा है, केवल दावा नहीं है। आप बताइए, आज पूरे कश्मीर में, पूरे घाटी में जो शांति पसरी हुई है, आप बताइए निष्पक्षता के साथ, क्या पहले अभी कभी दिखाई देता था क्या दूर दूर तक? विकास की बात हो रही है, रोजगार की बात हो रही है। विकास और रोजगार का पहला शर्त होता है शांति व्यवस्था, अस्थायित्व। आज जितनी शांति है वहां पे पहले कभी नहीं।
चाहे PDP हो, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या कांग्रेस हो, इनके भ्रष्टाचार ने, इनके परिवारवाद ने और इनके निजी स्वार्थों ने Jammu Kashmir का बेड़ा पिछले 75 वर्षों में गर्क करके रखा था।
हम्म।
मोदी जी के नेतृत्व में 370 और 35 हटने के बाद Jammu Kashmir में भारत के संविधान के सारे प्रावधान लागू हो रहे हैं।
हम्म।
राहुल गांधी जी बार-बार संविधान की बात करते हैं, लेकिन जब Jammu Kashmir की बात आती है तब वहां चुप्पी साध लेते हैं। क्या भारत के संविधान के सारे प्रावधानों को Jammu Kashmir में पहले दिन से लागू होना नहीं चाहिए था?
हम्म।
क्या Jammu Kashmir के जनता को, शेष भारत के जनता को जो संवैधानिक लाभ मिलते हैं, जो अधिकार मिलते हैं, वो नहीं मिलना चाहिए था? उससे क्यों वंचित रखा गया? और आज जब चुनाव हो रहा है तो इतनी शर्मनाक स्थिति है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और पाकिस्तान ये दोनों एक ही पेज पे हैं। और ये केवल मैं नहीं कह रहा हूं, पाकिस्तान के रक्षा मंत्री का भी दावा था, क्योंकि जो जो मांगे पाकिस्तान करता है, चाहे 370 की स्थापना की,
पर अरविंद जी एक बात बताइएगा, रविंद्र रैना का मुकाबला इस बार भी सुरेंद्र चौधरी से है, PDP भी मैदान में है और मुकाबला वहां पे भी माना जा रहा है, लेकिन सुरेंद्र चौधरी जो इतनी दफा यहां से वहां घूम घूम कर इस बार नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रत्याशी बनकर सामने आए हैं, क्या ये बड़ी चुनौती नहीं है? जिन्होंने घाट घाट का पानी पी लिया हो उनकी ताकत में थोड़ा इजाफा हो जाता है कई दफा।
आप देखिए तस्वीरों और संकेतों से समझिए, भारतीय जनता पार्टी रविंद्र रैना पिछला इलेक्शन भी बम्पर वोट से जीते थे, अभी भी आत्मविश्वास से भरे हुए हैं और जिस सीट से जीते थे उस सीट से लड़ रहे हैं। दूसरी तरफ नेशनल कॉन्फ्रेंस को देखिए, omar abdullah पिछला चुनाव वो ढाई, साढ़े तीन लाख से ज्यादा वोटों से लोकसभा का हार गए हैं। पहले तो ये था कि 370 नहीं आएगा तब तक चुनाव नहीं लड़ेंगे, अब, अब चुनाव लड़ रहे हैं लेकिन विश्वास नहीं है, इसलिए दो-दो सीटों से लड़ रहे हैं।
हम्म। तो पिछली बार जीत का अंतर साढ़े नौ हजार था, पिछली बार जीत का अंतर साढ़े नौ हजार था, इस बार जब बदलाव की बयार की बात आप कर रहे हैं तो क्या मानकर चल रहे हैं, BJP के प्रत्याशी कितने मार्जिन से जीतेंगे?
तो चीजें सीधे दिखाई दे रही है। अब देखिए कितने हजार से जीतेंगे, कितने सौ से जीतेंगे, ये तो कोई भी इसकी भविष्यवाणी नहीं कर सकता है। मैं तो इतना ही कह रहा हूं कि Jammu Kashmir में जो स्थितियां बदली हैं, जो विकास की आंधी चली है, जो शांति व्यवस्था कायम हुई है, उसके कारण से हमें जबरदस्त समर्थन मिल रहा है और हमें अपने कामों के आधार पर पूरा भरोसा है कि भारतीय जनता पार्टी को Jammu Kashmir के जनता का समर्थन मिलेगा और हम अपने बल पे पूर्ण बहुमत की सरकार बना पाएंगे।
हम्म। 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 सर्वेश पाठक जी, लोकसभा चुनाव के नतीजों को अगर उठाकर देखते हैं तो लोकसभा के चुनाव में हमने देखा कि बहुत ज्यादा मार्जिन प्रत्याशियों के बीच नहीं था, लेकिन इस बार जब विधानसभा का चुनाव है और मुद्दे अपार हैं एक तरीके से देखा जाए, और एक दस साल बाद क्योंकि मतदान की प्रक्रिया यहाँ पर हो रही, तो जाहिर तौर पर लोगों के अपने अलग-अलग मुद्दे हैं, लोगों की अपनी अपनी एक सोच है, उसमें क्या आप, आपका आकलन है, क्या जीत का मार्जिन बहुत ज्यादा होगा या फिर अगर seats की बात करते हैं तो बहुत ज्यादा टफ फाइट है और उसमें जीत का मार्जिन बहुत कम रह सकता है?
देखिए, जीत का मार्जिन यहाँ पे बढ़ने की टफ फाइट तो है, tough fight in the sense कहिए कि लोग बढ़ चढ़ के भाग ले रहे हैं। वोटिंग प्रतिशत में देखिए, जब पहले जो चुनाव होता था तो बहिष्कार करते थे आतंकवादी लोग, उसके डर से लोग जाते नहीं थे, 20, 25, 30 बहुत होता था ये प्रतिशत, लेकिन इस बार साठ इकसठ प्रतिशत का चुनाव हो रहा है, तो इसका सीधा सीधा ये संदेश जा रहा है कि लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं।
हम्म हम्म।
अब जो रही बात की कांटे की टक्कर, तो देखिए कश्मीर रीजन में वोट बैंक का बंटवारा तो जरूर होगा।
हम्म।
जैसा कि देखा गया है कि भारत के अन्य राज्यों में लोकसभा हो या विधानसभा का चुनाव हो, वहां के मुस्लिम मतदाता ये देखते हैं कि BJP को कौन हरा रहा है, लेकिन वहां पे कुछ ऐसी पार्टी हैं जो हर मुस्लिम हितैषी पार्टी कह लीजिए।
मैं सर्वेश जी आपके पास वापस लौट रही हूँ।